इस सुहाने मौसम ने इस सुहाने दिन में एक एतिहासिक जगा पर कुछ जरूरी तेह्केकात करने। सही सुना आपने यह एक एतिहास एक जगा, कहां खड़े हैं हम जानना चाहेंगे आप, हम खड़े हैं हिंदू कॉलिश डेली उनिवर्सिटी में, बही हिंदू कोले जो प्रदिवन्चर ने हमें बताया है कि 1890 में में स्थावित हुआ था, क्या है इस लाल बेडिंग के आप सुचोए होगे कि अच्छा पॉइंट क्या है, वाई, पॉइंट ए है जराओ, कि सोचालोजी डेपार्टिमें में 2014 की क्लास है, 40 बुरंद अब कॉलेज से विदा उड़ेता रहे हैं, उन्ही लोगों की विदाई के बिए, उनके कुछ प्यारे चुर्स मेहत पे रहे ह काल है कि अच्ट्व है कि अच्टीमें उनके आगे जराओ, पॉग हैं, आपके डेज़् आभाणा कुछस्च की जराए किवाद आओ, इस जराओ, क्याए, उनके आपके रिश्तार कुछ दूमोगों प्रॉप बड़ते हैं, इस आपस्टाराइं आपके डिस्तार विवार क है नए नए साचे में ढलते है इक पीर ही आते है इक पीर ही जाते है बन भी नहानी नए आज से तीन साल पहले 2011 के बार्वी कक्षा के बोर्ट्स खत्म ही होए थे कि इन 40 दुरंधरों को लगा कि इनकी जिंदगी का एक भयानक मोड अब खत्म इन्हें क्या पता था कि इनके माता-पिता के पास है एक सवाल वो सवाल जो शायद इनकी जिंदगी का सबसे महत्वपू सवाल साबित होने वाला था बेटा स्कूल तो किसम हो गया अब आगे क्या करने का सूचा है पापा मैं हिंदू कॉलिज से सोच्यालोजी बढ़ना चाहती हूँ लेकिन बेटा सोच्यालोजी करके कोई फ्यूचर नहीं बनेगा लेकिन अगर तुम्हारा दिल सोच्यालोजी पर आ ही गया है तो जाओ बेटा जीलो अपनी जिंदगी पढ़ो सोच्यालोजी हिंदू कॉलिज की वो सुहानी गलिया फर्स्ट फ्लोर सोच्यालोजी डपार्टमेंट हुमानिटीज कॉरिडोर की वो महक रूम नमबर ट्वेंटी सेवन के सामने उन बच्चों के एकत्रित होकर किल किलाने की आवाजे यही सब देखा उन चालीस दुरंधरों ने अपने कॉलिज के पहले दिन पर कि आवाजे जगदीश हरे स्वामी जए जगदीश हरे यह था इन चालीस दुरंधरों के कॉलिज का पहला दिन तीन साल उस दिन के बार यूही हसते खेलते बीट कर लेकिन एक चरबी बाकी है मेरे दोस्त आप कर दोस्त कर दो सकते हैं I'm surrounded by imposters, everywhere I turn I'm surrounded by identity crisis, everywhere I turn Am I the only one to notice, I can't be the only one who's learned I don't want to be anything other than what I've been trying to be lately All I have to do is think of me, and I have peace of mind I'm tired of looking around, but I'm wondering what I've got to do Or who I'm supposed to be, I don't want to be anything other than me Can I have everyone's attention please? If you're not like this and that You're gonna have to leave I came from the mountain The crust of creation My whole situation made from clay to stone And now I'm telling everybody I don't want to be anything other than what I've been trying to be lately All I have to do is think of me, and I have peace of mind I'm tired of looking around, but I'm wondering what I've got to do Or who I'm supposed to be I don't want to be anything other than me I don't want to be anything other than me I don't want to be anything other than me श्यामे मलंग सी, राते सुरंग सी, बागी कुडान पे ही, ना जाने किल, विलाही मेरा दी आए, आए, विलाही मेरा दी आए, आए कल पे सवाल है, जीना पिलहाल है, खाना बदोषियों पर ही, जाने क्यूँ इलाही मेरा दी आए, आए दिला ही मेरा दी आए आए मेरा बजवा कंदे पे मेरा बसता चला मैं जहां ले चला मुझे रस्ता फुदो पे नहीं फुदो के समन्तर पे दिला ही मेरा दी आए आए दिला ही मेरा दी आए आए भी आए इक जहां ले ले आए उख शामे मलंग सी राते सुलंग सी वादी पुढान पे ही ना जार एक्यों। एला ही मेरा जी आए, एला ही मेरा जी आए, ए एला ही मेरा जी आए, एला ही मेरा जी आए, एसरा को फाला ही मेरा जी आएंगा टाराक मेरां But still it's farewell And maybe we'll come back To both look and tell I guess there is no one to blame We're leaving ground Will things ever be the same again It's the final countdown The final countdown We're heading for Venus And still we stand tall Cause maybe they've seen us And welcome us all With so many light years to go And things could be found I'm sure that we all miss her so Today is the day when you close another chapter of your lives A day when you'll cross the line to reach the sky On every facet of this institution You have left a mark And each experience will return upon the beautiful reflections A lot will change But the magical memories cannot be taken away It is here that life, friendship and love were celebrated So it's time to bid adieu To the moments spent in classroom 27 and 39 To the corridors To the corridors which were rushed through to get to class on time To Pam and the canteen where you paid and the hostilwalas ate And where the strangest of people became buddies To the office windows which have witnessed wars as well as the prettiest smiles to get the work done To the bookshop being the constant supplier of the never written notes just before the exams To the place which has been home for the past three years May your journey be that of valour And we do not want to say goodbye Because tomorrow when we stand there To become a part of your world We would look for those familiar faces Who would draw their hands out And share their experiences with us